साउथ अफ्रीका के जो मैच होना है भारत का पाँच नवंबर को, तो उस समय क्या माहौल लग रहा है जो साउथ अफ्रीका और इंडिया का?
ये जो भारत धर्मगुरु हैं और भारत का तीन अंक नौ अंक हमेशा ऊंचा रहता है। तो जितने भी अभी छः मैच हो, छः मैच हो चुके, पांच बाकी हैं, बारहवें रेंज यानी तीन अंक है, तो ये अंक बढ़ते ही जाएगा, कम नहीं होगा। विश्व कप भारत में आना है, आएगा, आके रहेगा।
तो जैसे कि rohit sharma भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, virat kohli भी फॉर्म में चल रहे हैं और जो team india के जो बॉलर्स हैं वो भी फॉर्म में चल रहे हैं। तो क्या लगता है कि सबसे अच्छा जो है ए, कौन रन या फिर विकेट लेने वाला है पाँच नवंबर को?
अगर बॉलिंग करना है तो हनुमान दादा का मंत्र जाप करके करे तो बॉलिंग अच्छी होगी, सफलता मिलेगी, क्योंकि रक्षा हनुमान दादा करते हैं। और अगर बैटिंग करना है तो गायत्री मंत्र का जाप करने से मूलाधार जागृत होके लक्ष्य हासिल करेंगे और उसमें सफलता मिलेगी। इसमें अध्यात्म का सहारा ये, अध्यात्म के बिना ना खेल है, ना राजनीति है, ना अन्य कोई क्षेत्र है। सभी क्षेत्र में अध्यात्म चलता है। उसको थोड़ा अभिशापित योग है। ये बात छः साल पहले हमने उसके चाचा को और वो चाचा के माध्यम से मातो की थी, तो उसमें करोली बाबा जो साधक या संत महात्मा का जो आशीर्वाद है वो उसमें नज़र लग गई है। नज़र के कारण संत महात्मा को भी थोड़ा सोचना पड़ता है, तो वो, वो इसे राह दी हमने, उस राह पर चलते तो अभी तक इतना अच्छा रिकॉर्ड बन सकता था virat kohli का कि आने वाले बीस साल तक रिकॉर्ड नहीं टूटता था। रिकॉर्ड तो उसी का बनता है जो टूटने के लिए होता है। कितना भी चाहे बड़ा रिकॉर्ड हो तो एक ना एक दिन टूट जाता है।
अच्छा, मैं, मैं थोड़ा सा कि virat kohli की बात कर रहा हूँ कि virat kohli क्या उस मैच में शतक निकल सकता है?
सफल रहेंगे, सफल रहेंगे, यानी ये जो रन बनाने वाले हैं उससे जो रन ये बॉल फेंकने वाले ज़्यादा सफल रहेंगे, यानी बैटिंग से ज़्यादा बॉलिंग सफल रहेगी।
ये
पिछली बार भी हमने बताया था कि पांच आएंगे, हार्दिक पांड्या के लिए परेशानी आएगी, तो वो है ही है।
सुनील गावस्कर ने भी जो है कमिटमेंट किया है कि virat kohli अपने जन्म जन्मदिन के दिन जो है शतक मारेंगे।
देखिए, जब सुनील गावस्कर ने बोला है और ये सत्य है, फिर उसमें क्या है। जैसे ये जो ब्राह्मण है, ब्रह्म वाक्यम जनार्दनम, जैसे जो आप इसकी बात कर रहे हैं, जैसे ये सुनील, सुनील गावस्कर की, तो वो ब्राह्मण आदमी है, उसके मुंह से निकली बात सच निकलेगी। उस
हाँ, सचिन तेंदुलकर क्योंकि जो है अभी उनचास शतक हैं और virat kohli के अड़तालीस शतक हैं वनडे क्रिकेट में। तो सुनील गावस्कर ने बोला है कि जो है पाँच नवंबर को virat kohli अपने जन्म दिवस के दिन जो है सचिन का रिकॉर्ड तोड़ देंगे।
देखिए, ये आपको बताया ना हमने कि ये जो भ-, क्रिकेट के देवता है लोग, उनका शब्द कभी खाली नहीं जाता है। वो हमारे लिए then है, गर्व है हमारे लिए कि वैसे लोग हमारे भारत में पैदा हुए हैं। अच्छा रहेगा।